हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोगों को बता दूं एक इंपॉर्टेंट अपडेट यहाँ पे आया है। जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के द्वारा, एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा एक स्कीम लॉन्च की गई है जिसका नाम है PARVAAZ Scheme, जिसके बारे में हर एक एडुकेटेड यूथ को पता होना चाहिए जो कोई भी तैयारी कर रहा है इस समय। तो ये कोचिंग प्रोग्राम लॉन्च किया गया है कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। तो इस पे क्या होगा मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा, एक ओवरव्यू यहाँ पे मैं आपको दे देता हूँ। इस पे आपको एग्जाम में क्वेश्चन भी बन सकता है, लेकिन उसके अलावा ये जो स्कीम है ये पहली बार एक ऐसी स्कीम है जो काफ़ी ज़्यादा दमदार और मुझे खुद पर्सनल अगर अपनी बात करूँ तो बहुत पसंद आई है। तो जितने भी बच्चे यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं जेकेपीएससी के यानी कि केएस के लिए या फिर आईएएस के लिए, उन लोगों के लिए हज़ार बच्चों को फ्री कोचिंग दी जाएगी यहाँ पे रेपुटेड इंस्टीट्यूट्स में। तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक अपडेट आपको छोटा सा और यहाँ पे मैं देना चाहता हूँ। जो बच्चे भी हमारे साथ प्रिपेयर कर रहे हैं, जो बच्चे बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हमें फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के थोड़े से मॉक टेस्ट और चाहिए, क्योंकि 10 टेस्ट हम लोग ऑलीबोर्ड की ऐप पे दे रहे हैं जिसमें 8 हम लोग दे चुके हैं, 2 रहते हैं वो भी हम देंगे। बच्चे कह रहे थे एक महीने के टाइम में हमें थोड़े से और मॉक टेस्ट चाहिए, तो 5 मॉक टेस्ट हम लोगों ने ऐड किए हैं, लेकिन ये आपको TRIPLE S ऐप पे मिलेंगे जो कि स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे JKSSB exam pattern को। तो आप लोग TRIPLE S को डाउनलोड कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से, वहां पे आप लोग स्टोर में जाइएगा, वहां पे आपको ये टेस्ट दिख जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे क्या आया है अपडेट। इस स्कीम को पूरा ध्यान से पढ़ेंगे तो हर एक चीज यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। गवर्नमेंट ऑफ जम्मू कश्मीर के द्वारा ये निकाला गया है, office of the chief executive officer Mission Youth Jammu and Kashmir. तो ये एडवर्टाइजमेंट है inviting application for eligible interested candidates for availing free coaching for competitive exam, जिसमें आईएएस और जेकेएस आता है। जेकेएसएसबी की तैयारी तो चलो आप लोगों को हम भी करा देते हैं, अपने एंड से कोशिश करते हैं, लेकिन जो बड़े रिक्रूटमेंट एग्जाम्स है जिसमें आईएएस जेकेएस आता है वो अब मिलेगी आप लोगों को PARVESH Scheme के दौर-, दौरान। अब यहाँ पे क्या चीज़ है जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई, मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको बताऊंगा। पहली चीज़ मुझे क्या पसंद आई है, देखो अभी तक हम लोग जो जम्मू कश्मीर के लोग हमारे साथ जुड़े हैं, 2 लाख के करीब करीब लोग यहाँ पे जुड़े हैं। आप लोगों को, हम लोगों को क्या रहता है, हम लोग स्टेट एग्जाम्स की तैयारी करें, स्टेट एग्जाम्स में स्टेट जॉब लें और उसके बाद चीज़ें निकालें। देखो दो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। पहली चीज़ क्या है, स्टेट एग्जाम्स आपके अभी हो रहे हैं, नेक्स्ट कब होंगे हमें नहीं पता। गवर्नमेंट उस तरीके की पॉलिसीज बना रही है कि हर साल एग्जाम्स कंडक्ट हों। अ, 2019 में भी हुए, 2020 में भी हुए, अब 2021 में भी कहा गया है कि नई वैकेंसीज आएंगी। लेकिन आपको एक और चीज़ बताता हूँ, स्टेट के बाहर भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं जिसमें आपका एसएससी आता है, सेम जेकेएसएसबी की तरह आप लोग मान के चले, सेम लेवल होता है, सेम पैटर्न होता है उसका। बैंकिंग एग्जाम्स आते हैं बहुत सारे, हमारी आरआरबी के तो एग्जाम्स के बारे में हम बाद में बात करेंगे, रेलवे के एग्जाम्स होते हैं और भी काफ़ी सारे एग्जाम्स होते हैं जिसके बारे में हमें नहीं पता। इंश्योरेंस सेक्टर के एग्जाम्स होते हैं, बहुत एग्जाम्स होते हैं और उनमें एक एग्जाम आता है आईएएस जो हम लोगों को पता है, लेकिन बहुत डिफिकल्ट है। पहले ही दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं कि कैसे होगा, किस तरीके से होगा, बहुत इसमें चीज़ें चाहिए होती हैं। तो उसी के लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक एडवर्टाइजमेंट नोटिस आया है यहाँ पे।
Mission Youth के तहत J and K through office of CEO Mission Youth Jammu and Kashmir invites online application for the from eligible and interested candidates for appearing in PARVAAZ qualifying test. अब ये पी क्यू टी क्या है आपको मैं इस पे भी बताता हूँ। यहाँ पे क्या होगा, आप लोगों को एक टेस्ट देना होगा। अगर इसका सिलेबस आउट होगा, जब होगा, मैं उसके लिए भी कोशिश करूंगा आप लोगों को क्लासेस यहाँ पे TRIPLE S पे ही सारी की सारी प्रोवाइड करवा दूं, यूट्यूब चैनल पे ही। उस तैयार, उसके लिए भी हम लोग तैयारी करेंगे। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स होंगे, खासतौर पे वो जिनके अंदर एक जज्बा है काम करने का, उन लोगों को फ्री में कोचिंग दी जाएगी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, जो आईएएस और जेकेएस का होगा अंडर PARVAAZ Scheme। जैसे कि आप लोगों को पता है कि केएस आईएएस की कोचिंग की अगर हम बात करें तो वो लाखों में जाती है। अगर आप लोगों को उसकी कोचिंग लेनी है, बहुत सारे बच्चे इस उम्मीद में ही तैयारी शुरू नहीं करते कि वो किस तरीके से वो करेंगे। तो ये स्कीम इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अब कब से स्टार्ट होगी ये ऑनलाइन एप्लीकेशन? तो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपकी मंडे से स्टार्ट हो जाएंगी, यानी कि परसों से 10 बजे से आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। लास्ट डेट आपकी है 20 फरवरी को। अब यहाँ पे क्या है कि कितने को बच्चे होंगे, तो टेंटेटिव नंबर ऑफ कैंडिडेट्स यहाँ पर रखे गए हैं एक हज़ार। एक हज़ार बच्चे शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे इस टेस्ट के द्वारा। ऐसा नहीं है कि कोई भी रैंडमली आएगा और रजिस्टर करवाएगा और वो उसको कोचिंग मिलेगी, नहीं। जो बच्चे इसमें क्वालिफाई करेंगे उन्हें फ्री कोचिंग दी जाएगी, पहली चीज़। और एक्चुअल नंबर लिखा है यहाँ पे, कम भी हो सकते हैं या ज़्यादा भी हो सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस में लिखी गई है। अब एक और चीज़ पे चलते हैं यहाँ पे, जो general terms and condition with regard to the selection process, eligibility, educational qualification, domicile, coaching program given below. अब होगा क्या, आप यहाँ पे बात करेंगे जो प्री को, या PARVAAZ qualifying test जिसे कह रहे हैं, पी, पी क्यू टी, ये होगा क्या, ये एक सेपरेट नोटिफिकेशन आएगी यहाँ पे regarding the date and conduct of PARVAAZ qualifying test. और लिखा गया है पॉइंट फाइव पे सारी चीज़ें मेंशन की गई है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी यहाँ पे पूरा तरीके से। और जैसे आप मान के चल सकते हैं आपका एक छोटा सा टेस्ट होगा, उसमें बच्चे होंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है अब ज़रा वो हम यहाँ पे देखते हैं। The applicable age limit shall uh, uh, be the age limit of the competitive exam. In case of student belonging to reserve category, the relaxed, uh, relaxed age limit shall be applicable subject to protection to the required. अब यहाँ पे क्या है, एज लिमिट की अगर हम बात करें तो अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसकी जो एज लिमिट है वही इसकी भी एज लिमिट होगी। पहली चीज कैटेगरी के हैं तो आप लोगों को उसके लिए the student should have at least one remaining attempt to appear in the competitive exam. अब ऐसा नहीं है कि आप लोगों की इस साल आपका लास्ट अटेम्प्ट जो अभी चल रहा है के एस मेंस का, उसके बाद आपका खत्म हो जाएगा तो आप उसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। एटलीस्ट आपके पास एक अटेम्प्ट होना जरूरी है। अब क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया की अगर हम बात करें आ, क्या है इसके लिए? The candidates who clear the PQT for subsequent document verification will be required to produce relevant certificates such as mark sheet, provisional certificates, etc. Original में आप लोगों को लेके आना है as a proof having acquired the prescribed educational education on or before the prescribed cut off date in PQT examination. ये जो एक अलग से सेपरेट आएगी उसके लिए आपको चाहिए। और the candidates who are able to prove by documentary evidence that the result of the qualifying examination will, uh, was declared on the before, तो ये आपको पूरा वहाँ पे अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स है सब लेके जाने पड़ेंगे। In case of candidates claiming possession of equivalent education qualification where it is applicable required, it shall be mandatory to produce relevant equivalence certificate. तो ये सब चीज़ें तो यहाँ पे आ गया। अब जो दूसरा क्राइटेरिया जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्या इसमें हर कोई बच्चा एलिजिबल है? तो नहीं। यहाँ पे फैमिली इनकम जो है वो आ, सारे सोर्सेज की मिला के आठ लाख से एक्सीड नहीं करनी चाहिए पर एनम। तो यहाँ पे पहली का टर्म्स एंड कंडीशन जो है वो आप लोगों के सामने है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप लोगों के पास होना चाहिए जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी का, आ, और यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है कि कब से लेके कब तक। इंपॉर्टेंट टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे लिखी गई है। अब ये चीज को थोड़ा सा ध्यान से हम पढ़ेंगे। एडिशनल वेटेज जो है दस परसेंट की मिलेगी पीक्यूटी एग्जाम में जो बच्चे ऑलरेडी प्री क्लियर कर चुके हैं। अब ये पहली चीज। अब जो बच्चे ऑलरेडी आईएएस या केएएस का प्री क्वालिफाई कर चुके हैं, जैसे अभी प्री का रिजल्ट आया था पाँच हजार के करीब करीब बच्चों ने क्वालिफाई किया है, उन्हें दस परसेंट मार्क्स मिलेगी। और, uh, in the last two preliminary exam conducted. और ऐसा नहीं है कि, uh, जो आप लोगों का आप बोलो कि हमने दो हज़ार चौदह का किया है, दो हज़ार पंद्रह किया है, ऐसा नहीं है। Additional weightage shall be added subject to the production of documentary evidence to support that the candidate. अब जैसे marks scored in PQT A final marks, uh, after production of document shall be obtained as zero point one into A. तो ये आपके सामने है। इस तरीके से पूरी चीजें क्लियर की गई हैं। The final selection list shall be based on merit, final merit score arrived and, uh, arrived at after successful document verification. तो यहाँ पे क्या चीजें लिखी हैं, यहाँ पे जो चीजें लिखी हैं आप लोगों को पहले क्लियर हो गई होंगी। जो फाइनल लिस्ट है वो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही होगी। जैसे किसी ने अगर क्वालिफाई किया है उसके मार्क्स ऐड होने के बाद एक फाइनल लिस्ट निकाली जाएगी। Students who have already avail free coaching under any government scheme are not eligible under the present scheme. तो अगर कि आप ऑलरेडी किसी स्कीम के अंडर ऑलरेडी कोचिंग ले रहे हैं तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। Uh, thirty percent of the total number of seats notified for coaching program shall be reserve for the female candidate. जो सबसे अच्छा पॉइंट मुझे यहाँ पे लगा है वो यही है कि थर्टी परसेंट जो सीट्स हैं वो रिजर्व की गई हैं फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, ताकि वो भी यहाँ पे करें। अप्रोक्सीमेट आप मान के चल लीजिए कि तीन सौ जो है इसमें वुमेन जो है वो सिलेक्ट होंगी और वो यहाँ पे जाएंगी। Next, candidates who are selected for coaching under the scheme shall have to attend all classes conducted by allotted partner coaching institute mandatorily. अब यहाँ पे जो चीज़ है ये भी देखो, अब ऐसा नहीं है कि आप लोग शॉर्ट लिस्ट हो गए हैं, आप लोगों को फ्री में कोचिंग के लिए एनरोल कर दिया गया, वहाँ पे जा रहे हैं, बैठ रहे हैं, हफ्ते के बाद आप लोग सोचेंगे नहीं हम लोग नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे चीज़ मेंशन की गई है, remaining absent more than 15 days without any valid reason और leave the coaching midway, the entire expenditure incurred on the candidate shall be recovered from the concerned. अब ये पॉइंट देखिएगा, अब आप लोगों को मान लीजिए आप लोग सिलेक्ट हुए हैं, आप लोगों को किसी इंस्टीट्यूट में भेजा गया है, किसी मान लीजिए ए इंस्टीट्यूट में। अब ऐसा नहीं है कि वो इंस्टीट्यूट आपको फ्री में पढ़ाएगा, इंस्टीट्यूट को जो पैसे होंगे वो गवर्नमेंट देगी और जो भी आपके ऊपर खर्चा होगा गवर्नमेंट कब तक करेगी, जब तक आप लोग उसको पूरी क्लासेस अटेंड नहीं करते। अगर आप 15 दिन एब्सेंट हैं बिना किसी रीजन के या बिना किसी आ, आ, बीच में ही छोड़ देते हैं, तो वो जो खर्चा गवर्नमेंट ने किया है ना वो आपसे लिया जाएगा। ये चीज़ का भी ध्यान रखना, क्योंकि देखो ये जो स्कीम है ना और ऐसे रूल्स होने ज़रूरी हैं। अगर गवर्नमेंट चाहती है मैक्सिमम के एस आई एस बच्चे यहाँ से निकले और ख़ासतौर पे वहाँ से निकले जो फार फ्लंग एरिया, जो हम लोगों ने भी एक चीज़ शुरू करी है कि फार फ्लंग एरियाज के जो बच्चे हैं उन तक हम लोग लेके गए हैं चीज़ें। आज की डेट में वो बच्चे जेके एस एस बी के एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म करें as compare to particular some districts जो पहले अपना एक दबदबा रखती थी, वहाँ पे कोचिंग सेंटर्स की फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा थी। सेम उसी तरीके से क्या है यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी शुरू किया है। गवर्नमेंट चाहती है कि बच्चे फारफ्लंग एरियाज के क्यों ना हो, कहीं से भी क्यों ना हो, सीरियस एस्पिरेंट्स आए। अगर हज़ार बच्चे, ऐसा नहीं है कि हज़ार बच्चे के एस आई एस बन जाएंगे, अगर इसमें मान लीजिए एक परसेंट बच्चा भी आई ए एस या के एस बनता है, दस बच्चे भी अगर आई ए एस या के एस क्वालिफाई करते हैं, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी गवर्नमेंट के लिए भी, आप लोगों के लिए भी, तो और उन लोगों के लिए भी जिनके आंखों में सपना है, मेहनत के लिए वो लोग तैयार रहते हैं। मैंने देखा है बहुत सारे बच्चे मेहनत के लिए दिन रात एक करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उतने फैसिलिटीज़ उनके पास नहीं होती। तो ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म आपको गवर्नमेंट दे रही है, तो इसको मैं चाहता हूं कि हर एक बच्चा जो मेहनत कर रहा है वो इसको ज़रूर अवेल करे। अब कोचिंग प्रोग्राम के लिए क्या कहा गया है, the current advertisement shall be for selection to coaching program for competitive conducted by UPSC, JKPSC. The duration and plan program shall be based on the syllabus, difficulty level और स्कीम ऑफ एग्जाम। तो ये चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। PARVAAZ qualifying test की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होगा, focus on testing the general knowledge and aptitude of the candidates. और यहाँ पे साथ ही साथ लिखा गया है मिनिमम कट ऑफ मार्क्स भी होंगे, और only those students who apply for PARVAAZ scheme of the Mission Youth portal Before the cut off date in response to this notification shall be eligible for appearing. अब कमेंट बॉक्स में मैं यहाँ पे इनकी साइट भी लिख दूंगा, आप लोग जाएं डायरेक्ट रजिस्टर करवाएं। मुझे पता है कि हमारी इस वीडियो के बाद बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जाके रजिस्टर करवाएंगे और ये हमारा फ़र्ज भी बनता है कि अगर हमारी रीच है इस समय जे एंड के में हर एक बच्चे तक, तो ये चीज़ हम लोग वहाँ तक पहुँचाए, हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है। The registered candidate shall click apply for PARVAAZ scheme. ये आपको मैं अगर नहीं समझ आएगा तो इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा कि किस तरीके से आप लोग रजिस्टर करवा सकते हैं। यहाँ पे जाके आप लोगों को Mission Youth आईडी मिलेगी या फिर रजिस्टर मोबाइल नंबर दिया जो होगा उसके साथ आपको पूरा रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा प्रवास एप्लीकेशन पे। The students are advised to enter Mission Youth ID and register mobile number carefully to avoid duplications. Candidates are advised to fill all the details in the form very carefully in order to avoid mistakes, errors. Admission to the examination की अगर हम बात करें, यहाँ पर लिखा गया है eligible for the coaching, copies of supporting document will be sought to be, ये सब चीज़ें आपको मैं पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा। Saving clause, in case of any clarification required, difficulty face situation arising due to COVID restriction affecting the conduct of PQT, necessary clarification shall be issued by Office of CEO Mission Youth J&K after approval from competent authority. In case of any dispute, the decision of the CEO Mission Youth shall be final and binding in the matter. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ये आप लोगों के लिए। अभी तक हम लोग जो वीडियोस लेके आते हैं वो आपके लिए आते हैं कि JKSSB की तरफ से कोई नोटिफिकेशन आई है, जेकेपीएससी की तरफ से कोई नोटिफिकेशन आई है, लेकिन ये अपने आप में ही पहली इस तरीके की स्कीम है जो अभी तक जो आ, मैं ये मतलब बोलना नहीं चाहिए, जितनी भी अभी तक एडमिनिस्ट्रेशन ने स्कीम्स लॉन्च करी है ये सेकंड फेवरेट है मेरी। पहली थी जो टूरिस्ट विलेज बनाने की थी, वो मुझे बहुत अच्छी लगी थी क्योंकि वहाँ से जितने टूरिस्ट विलेज बनेंगे उतना ज़्यादा रोज़गार बनेगा, उतना टूरिस्ट जो विलेजेस हैं उतने हाईलाइट होंगे, उतनी चीज़ें सामने आएंगी। दूसरी है PARVAAZ Scheme, और ये स्कीम आपको बता दूं ये आज की नहीं है, ये काफ़ी देर पहले की रिकमेंड हुई थी और इस पर मैं बहुत देर से रिसर्च कर रहा था क्या है, कब शुरू होगी। तो फाइनली ये शुरू हो रही है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, Mission Youth ने इसको स्टार्ट किया है। I hope इसमें जो भी बच्चे 1000 सिलेक्शन लेंगे उसमें मैक्सिमम लोग केएस या आईएएस बने, आप लोग सिलेक्ट होंगे, आप लोग आगे एग्जाम्पल सेट करेंगे और इसी तरीके से चीज़ें जो है वो इंप्रूव होती जाएंगी जे एंड के में। अब लेकिन एक रिक्वेस्ट यहाँ पर जाते जाते मैं फिर से करूंगा, जो भी फास्ट ट्रैक रिक्रूटमेंट अभी चल रही है JKSSB के द्वारा, अगर ये वीडियो कोई हायर अथॉरिटी सुन रहा है या फिर उन तक ये वीडियो पहुंची है तो मेरी रिक्वेस्ट यहाँ पर ये है, ग्राउंड लेवल पे अभी भी थोड़ी सी चीज़ें हैं जो मिसमैच हो रही हैं, पूरे प्रॉपर तरीके से थोड़ी सी चीज़ें कंडक्ट नहीं हो पा रही हैं, तो उस पर भी अगर थोड़ा सा काम किया जाएगा तो एक फेयर एंड ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट जो है वो बन पाएगी। तो चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी इसीलिए मैंने आपके लिए लेके आया हूँ। अब 10 बजे हम लोग करेंगे यहाँ पे जितने भी पेपर हुए हैं उसका एक कंप्यूटर का प्रैक्टिस सेट करेंगे, लेवल थोड़ा ईजी टू मॉडरेट रखेंगे। तो bye bye, take care, all the best, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए इजाजत दीजिए, have a nice day. और इस पर जरूर रजिस्टर करवाना परसों, मैं रिमाइंडर के लिए लिंक हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दूंगा, फेसबुक ग्रुप पे डाल दूंगा, ताकि आप लोग रजिस्टर करवा सकें। Okay guys, bye bye, take care, have a nice day.